हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? और मैं आपका दोस्त फिर से आप सब लोगों को वेलकम करता हूं हमारे इस चैनल पर। तो आइए आज भी कुछ इंटरेस्टिंग कम से कम 50 न्यूज़ सेंटेंसेस सीखेंगे जो आप सबको इंग्लिश बोलने में आसानी से हेल्प करेंगे। और इसके बाद जो भी वीडियो आएगा उसमें मैं खुद मेरा चेहरा आपको दिखाऊंगा और हम डिस्कस करेंगे how to start our speaking. बस ये तो स्टार्टअप था, ऐसे सोच के आप इसे मान लीजिए। तो आइए शुरू करते हैं। सो दोस्तों, पहला सेंटेंस है ही टॉक्स स्ट्रेंज, वो अजीब बातें करता है, वो अजीब बातें करता है। अगला सेंटेंस है ही इज स्ट्रेंज, वो अजीब है। हम बोलते हैं दोस्तों बार बार कि वो अजीब है यार, देखने में भी बोलने में भी। तो he is strange and he talks also strange, okay, ऐसी भी बात बना सकते हो। अगला है सिट अपराइट, सीधे बैठो। सिट अपराइट, सीधे बैठो। अब दोस्तों ये जो तीन सेंटेंस या दो सेंटेंस अभी आपको आपके स्क्रीन पे दिख रहे हैं ना, सिट प्रॉपरली भी बोलते हैं अपराइट को। अब अगला सेंटेंस जो फिफ्थ नंबर का है, don't tell me all this, मुझे ये सब मत बताओ। देखो कभी-कभी बहुत इरिटेशन सा होता है, तब हम ये बोलते हैं कि यार मुझे ये सब कुछ मत बताओ, तब हम कहेंगे don't tell me all these. Please listen guys, don't tell me all these. अगला सेंटेंस है do you really mean it, क्या आप वाकई में सच कह रहे हैं? मीन इट मतलब क्या तुम्हारे कहने का मतलब भी वही है? Do you really mean it, जो आप बोल रहे हो क्या आपके कहने का मतलब वही है, या दूसरा अर्थ भी निकलता है, क्या आप वाकई में सच कह रहे हैं? नेक्स्ट सेंटेंस प्लीज। देखिए दोनों दिखाएंगे लेकिन एक ही देखेंगे ताकि हमें समझने में आसानी हो। Seven number, your anger is justified. Your anger is justified मतलब आपका गुस्सा जायज है। होता है कभी कभी बोलते हैं कि यस जो आप कह रहे हो बराबर है, या आप जो गुस्सा कर रहे हो बराबर है, तब कहेंगे your anger is justified. Eight number का है even the walls have ears. भैया कभी कभी कुछ बातें अपने आप में ही करनी चाहिए या शांत रह के करनी चाहिए, क्योंकि even the walls have ears, दीवारों के भी कान होते हैं। Even the walls have ears, दीवारों के भी कान होते हैं। ये कहावत है दोस्तों।
Don't exaggerate the things. अब ये तो होता ही है कि कोई ना कोई चीज़ें हम बढ़ा चढ़ा के बोलते हैं या हमारे सामने वाला हमारे पास कुछ चीज़ें बढ़ा चढ़ा के बोलता है, तब आप उनको या उसे बहुत आसानी से कह सकते हो don't exaggerate the things. Nine number हो गया, टेन नंबर पे आते हैं don't speak lie to anybody. किसी don't speak ill to anybody, I am sorry for that. Don't speak ill to anybody, ill मतलब बुरा, तो किसी को बुरा मत बोलो। Don't speak ill to anybody, या मैंने जो पहले बोला उसको आप सेंटेंस में पेरो सकते हो कि don't speak lie to anybody, किसी के साथ झूठ मत बोलो। Move out of my way, मेरे रास्ते से हट जाओ या मेरे रास्ते में ना आओ। मूव आउट my वे, मेरे रास्ते से हट जाओ। अगला है स्पीट अवे द एंगर, गुस्सा थूक दो। स्पीट अवे द एंगर, गुस्सा थूक दो। आप खुद समझदार हो दोस्तों, कौन सा शब्द या फिर कौन सी लाइन कहाँ पे इस्तेमाल करनी है। You can do it easily. What a shame, कितनी शर्म की बात है। What a shame, कितनी शर्म की बात है या फिर कितनी शर्म की बात है। Thirty number, he is so skinny, वो बहुत पतला है। He is so skinny, वह बहुत पतला है। नेक्स्ट है, ये तीन सेंटेंस दिखा रहा हूँ जो काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। गेट ऑफ द कार, गाड़ी से उतर जाओ या फिर गाड़ी से उतरो। गेट ऑफ द बस, बस से उतरो, या फिर हम ऐसे बोलेंगे get down, get down the car, car से नीचे उतरो। तीनों का मीनिंग एक ही है दोस्तों। बस की जगह पे आपको कोई भी वाहन यानी कि व्हीकल को इस्तेमाल करना है, तो ये आप तो याद रखोगे ही, आशा करता हूँ। अगला मीन इट, मेरा ऐसा मतलब नहीं है या मेरे कहने का मतलब ऐसा नहीं है। Don't mean, I don't mean it, मेरे कहने का मतलब ऐसा नहीं है। I don't want to say that, या फिर मुझे वैसा नहीं कहना था, दोनों का मतलब एक ही है। I repeat the sentence, I don't mean it, मेरा ऐसा मतलब नहीं है, या फिर आप ऐसा कह सकते हो I don't want to say that, मुझे वैसा नहीं कहना था। How dare you, देखिए दोस्तों ये तो काफ़ी कॉमन हो चुका है, यूट्यूब पे ही क्या कहीं भी आपको इजीली उपलब्ध हो जाएगा ऐसा सेंटेंस है। How dare you, तुम्हारी इतनी हिम्मत, या फिर तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, अब इसको हम बढ़ाएंगे, how dare you to touch me, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे हाथ लगाने की। समझ में आ रहा है दोस्तों, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे हाथ लगाने की। I don't believe on my ear, अरे यार मुझे तो मेरे कानों पे भी विश्वास नहीं हो रहा है कि तुम ऐसा कह सकते हो। आप सेंटेंस को बढ़ा सकते हो, जैसे कि I don't believe on my ear by hearing this from you. I don't believe on my ear. Next, trust me, मेरा विश्वास करो। ट्रस्ट मी, मेरा विश्वास करो। अगला है I feel much better now, अब मुझे बहुत अच्छा लग रहा है या फिर मैं काफ़ी बेहतर महसूस कर रहा हूँ। I feel much better now. Don't worry, चिंता मत करो। Don't worry, चिंता मत करो। It's a big deal for me, ये मेरे लिए काफ़ी बड़ी बात है। It's a big deal for me, ये मेरे लिए काफ़ी बड़ी बात है। Twenty six, you use your brain, अपना दिमाग इस्तेमाल करो। You use your brain, अपना दिमाग इस्तेमाल करो। और ट्वेंटी सेवन नंबर का है that's the spirit. किसी को अगर आपको प्रोत्साहित करना हो, इनलाइटन करना हो, प्रेस करना हो, तो you can speak this sentence. Sentence number twenty seven, that's the spirit, ये हुई ना बात, इस प्रकार से। ट्वेंटी एट नंबर है that's way, that's the way, ये हुई ना बात, that's the way. Please get in और प्लीज कम इन, दोनों वाक्य आप कह सकते हो। प्लीज गेट इन और प्लीज कम इन, कृपया अंदर आए। थर्टी नंबर का काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, what happen to you, क्या हुआ आपको, क्या हुआ। What happen, क्या हुआ। What happen, यहाँ पे पास्ट नहीं है थर्टी थ्री में। What happen, क्या हुआ। थर्टी फोर नंबर का what does it mean, इसका मतलब क्या है। What does it mean, इसका मतलब क्या है। थर्टी फाइव नंबर का what do you mean, तुम्हारे कहने का मतलब क्या है। What do you mean, तुम्हारे कहने का मतलब क्या है। What is this, ये क्या है। What is this, ये क्या है। I will help you, मैं तुम्हारी मदद करूंगा। I will help you, मैं तुम्हारी मदद करूंगा। थर्टी एट है नोबडी केम, कोई नहीं आया। नोबडी केम, कोई नहीं आया।
Thirty nine I like both मुझे दोनों पसंद है। I like both मुझे दोनों पसंद है। अगर कोई चीज़ आपको पसंद आई और उसके साथ और कोई चीज़ पसंद आई तो आप बहुत आसान तरीके से बोल सकते हो बोथ यानी कि दोनों। I like both मुझे दोनों पसंद है। प्लीज़ फॉरगिव मी मुझे माफ़ कर दो। किसी से माफ़ी मांगनी हो तो ये बहुत अच्छा तरीका है। I am sorry की वजह प्लीज़ फॉरगिव मी मुझे माफ़ कर दो। For God sake say something for God sake say something भगवान के लिए कुछ तो बोलो। Forty two drop me home मुझे घर छोड़ दो। प्लीज़ ड्रॉप मी होम कृपया मुझे घर छोड़ दो। The truth is always bitter भैया, ये तो सच ही है कि सच हमेशा कड़वा होता है। The truth is always bitter bitter not a better better बोलोगे तो अच्छा होता है और बिटर बोलोगे तो कड़वा होता है। The truth is always bitter you you need to remain calm you need to remain calm आपको शांत रहना होगा या आपको शांत रहना चाहिए। You need to remain calm आपको शांत रहने की ज़रूरत है। What nonsense क्या बकवास है। What nonsense क्या बकवास है। अगला कंट्रोल your tongue अपनी जीभ पर नियंत्रण रखे या फिर अपनी ज़ुबान को लगाम में रखे, लगाम लगाम में रखिए। Control your tongue behave yourself तमीज से रहो या तमीज से बात करो, तमीज से बिहेव करो। बिहेव योरसेल्फ तमीज से रहो। You are wrong about these तुम इसके बारे में गलत हो। You are wrong about these तुम इसके बारे में गलत हो। इसको बढ़ाएँगे सेंटेंस को। You are wrong about him तुम उसके बारे में गलत हो। दीज निकाल दो हिम डाल दो, बन जाएगा वाक्य। You are unnecessarily sitting here you are unnecessarily sitting here आप बेवजह यहाँ पे बैठे हो। You are unnecessarily sitting here आप बे I never said anything to you मैंने आपसे कुछ भी नहीं कहा।
Don't forget to like, comment and subscribe.